Hello and welcome दोस्तों। तो आज हम जिस ETF के बारे में बात करने वाले हैं वो है ICICI Prudential Nifty Financial Services का एक्स bank etf। तो ये फाइनेंशियल सर्विसेज का etf है और यहाँ पर एक्स bank etf आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे मतलब कि जो एक्स है वो है एक्सक्लूडिंग बैंक, यानी बैंक के अलावा जो प्योर फाइनेंशियल सर्विसेज है उसका ये ETF है। देखिए आपको मिराए एसेट की तरफ से भी एक फाइनेंशियल सर्विसेज का ETF देखने को मिल जाता है और भी कई AMC की तरफ से आपको financial services ETF देखने को मिल जाता है, पर वहाँ पर फ़र्क ये है कि ज़्यादातर स्टॉक जो है और ज़्यादातर जो उसमें वेटेज है stocks का वो बैंकिंग स्टॉक का वेटेज है। पर यहाँ पर एक्स bank ETF है ये वाला, जैसा कि तो यहाँ पर एक्सक्लूडिंग bank ETF है, यानी यहाँ पर बैंक के स्टॉक नहीं होने वाले हैं। तो ये सबसे एक बड़ी खास बात है इस ETF के बारे में। और इस ETF का प्राइस है 22.88, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे। तो इसमें जितने भी स्टॉक होने वाले हैं इस ETF में वो प्योर फाइनेंशियल सर्विसेज से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर कोई भी बैंकिंग स्टॉक नहीं होने वाले हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है और यही इसको अलग बनाता है इस ETF को। तो चलिए सारा कुछ समझ लेते हैं इस ETF के बारे में। इससे पहले वीडियो शुरू करें तो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर हिट कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख पा रहे होंगे बीते एक साल में अगर आप इस ETF का रिटर्न देखेंगे ना तो बहुत ही शानदार रिटर्न देखने को मिल रहा है। 42% के रिटर्न निकाल के दिए हैं इस ETF ने, बहुत ही शानदार रिटर्न दिया है इस ETF ने। और बाकी बात कर ली जाए कि कब ये ETF list हुआ था, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे दिसंबर 2022 में ये ETF list हुआ था तकरीबन 17.29 के NAV price पे। तो जैसा कि हमने बात की बीते एक साल में इस ETF ने 42% के शानदार रिटर्न निकाल के दिए हैं। पर वहीं अगर इस ETF को कंपेयर करते हैं bank bees ETF से, यानी बैंक निफ्टी को जो कवर करता है, तो उस ETF से कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे देखिए एक साल में सिर्फ 15% के ही रिटर्न देखने को मिल रहे हैं, 15.5% के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं बीते एक साल में। वहीं इस ETF में जो फाइनेंशियल सर्विसेज का ETF है वहाँ पे हमें 42% के रिटर्न देखने को मिल रहे थे। तो चलिए आगे देख लेते हैं। तो देखिए यानी जो ये ETF है जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं फाइनेंशियल सर्विसेज के ETF की, तो इसका जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो तकरीबन 70 करोड़ के आसपास का है, 69 करोड़ के आसपास। और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो नंबर ऑफ स्टॉक होने वाले हैं इसके पोर्टफोलियो में वो है 30 और यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो 0.2 का देखने को मिल रहा है। तो चलिए और भी चीज़ें देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक बार हम ETF के कोड पे नज़र डाल लेते हैं। तो यहाँ पे जो ETF का कोड होने वाला है वो है FINIETF, यानी फिन IETF। तो इस ETF का कोड आप ध्यान से देख लीजिएगा, आपका जहाँ भी डीमेट अकाउंट है आप इस कोड को सर्च करेंगे तो आपको ये वाला ETF मिल जाएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके पोर्टफोलियो की। तो चलिए अब एक एक करके स्टॉक को देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ कुल मिला के 3-4 कैटेगरी में आपका पैसा लगता है। तो देखिए पहला कैटेगरी जो है वो है कैपिटल मार्केट, जिसमें 10% का वेटेज है, उसमें जो स्टॉक आते हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। और फिर फिनांस में आपके जो stocks आते हैं उनको भी आप यहाँ देख सकते हैं। और 63% जो पैसा लगता है वो फिनांस के स्टॉक में लगता है, जिसमें कि सबसे ज़्यादा जो पैसा लग रहा है वो है बजाज फाइनेंस के शेयर में, जो कि 17% से ज़्यादा का अकेले इसमें वेटेज है। और फिर बजाज फिनसर्व के शेयर में तकरीबन 8% का वेटेज है। ऐसे ही आप सारे स्टॉक देख सकते हैं। और इसमें आपको कई सारी कैटेगरीज देखने को मिल जाती है, लाइक जैसे कि हमने बताया कैपिटल मार्केट, फिनांस, फिर आपको नीचे यहाँ पर फिनटेक देखने को मिल जाता है, यानी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज़ में पेटीएम और FB fintech limited आ जाता है। और फिर यहाँ पर इंश्योरेंस कंपनी भी देखने को मिल जाती है, जिसमें 20% का वेटेज है और फिनटेक में 4% का वेटेज है। और इसमें दो कंपनियां आती हैं, बाकी इसमें आप नीचे देख सकते हैं कितनी सारी कंपनियां आपको देखने को मिल जाती है। तो इसमें आपको इंश्योरेंस से रिलेटेड कंपनियां भी देखने को मिल जाती हैं, ये एक अच्छी बात है। और यहाँ पे आपको टोटल इस तरह 100% आपका पोर्टफोलियो इस्तेमाल हो जाता है और इसमें टोटल 30 कंपनियों में पैसा लगता है। तो जो पोर्टफोलियो है वो अच्छे से डाइवर्सिफाई हो जाता है कहीं ना कहीं। और सबसे बड़ा वेटेज है बजाज फाइनेंस का तकरीबन 17.35% का और बजाज फिनसर्व का 8% का। और फिर श्रीराम फाइनेंस इसमें 6.23% का वेटेज है। फिर PFC में यानी पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड में 5% का। और फिर यहाँ पे आपको और भी कंपनियाँ देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे एक बड़ी बात जो निकल के आ रही है वो है, जैसा कि हमने बताया आपको, जो सबसे बड़ा वेटेज है बजाज फाइनेंस का है। और आप यहाँ देख पा रहे होंगे बजाज फाइनेंस का अगर शेयर खोलेंगे और एक साल का टाइम फ्रेम में उसका चार्ट देखेंगे तो तकरीबन बीते एक साल में इस स्टॉक ने अपने 52 वीक हाई से अभी ये तकरीबन 20% डाउन है। एग्जैक्टली बात की जाए तो 19.35% ये अपने 52 वीक हाई से गिरा हुआ है ये स्टॉक। तो कहीं ना कहीं अगर आप इस टाइम पे अगर इस ETF में पैसा लगाते हैं तो कहीं ना कहीं एक अच्छा मौका हो सकता है, क्योंकि आने वाले टाइम में जब ये स्टॉक अपना हाई ब्रेक करेगा, जो कि काफ़ी ऊपर देखने को मिल रहा है, यानी ये 20% यहाँ से इसको ऊपर जाना होगा तब जाके इसका ये हाई ब्रेक होगा। तो आप समझ सकते हैं क्योंकि इस वाले ETF में सबसे बड़ा वेटेज इसी स्टॉक में है। तो अगर ये स्टॉक रिकवर करेगा और अपने पिछले हाई को तोड़ेगा तो कहीं ना कहीं बहुत ही बड़ा रिटर्न देखने को मिल सकता है इस ETF में। और जो दूसरा सबसे बड़ा वेटेज था वो था बजाज फिनसर्व का, तो वहाँ भी हमें अपने 52 वीक हाई से अच्छी खासी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो देख पा रहे होंगे तकरीबन 7% की गिरावट है इसमें भी 52 वीक हाई से। तो ये भी स्टॉक जब अपने 52 वीक हाई को ब्रेक करेगा तो कहीं ना कहीं हमें अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो देखिए यही एक बड़ा फ़ायदा होता है किसी भी सेक्टर में ETF के थ्रू इन्वेस्ट करने का, क्योंकि अगर आप खुद से किसी सेक्टर को, यानी अगर इसी सेक्टर के एग्जांपल लेके चलते हैं तो अगर आप फाइनेंशियल सर्विसेज को अगर आप खुद से कवर करने जाते हैं तो आप किसे बाय करते हैं? बजाज फाइनेंस को बाय करते हैं, बजाज फिनसर्व को बाय करते हैं, क्योंकि ये अपने सेक्टर के दिग्गज हैं। तो देखिए बजाज फाइनेंस तो 20% तक गिरा हुआ है अपने 52 वीक हाई से। तो अगर आप खुद से स्टॉक के थ्रू कवर करते हैं तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी प्रॉब्लम में होते हैं, आज आपका पोर्टफोलियो तकरीबन 20% तक निगेटिव में हो सकता था। तो यही एक बड़ा फ़ायदा होता है ETF के थ्रू निवेश करने का।
हालांकि इस etf में भी सबसे बड़ा जो वेटेज है वो बजाज फाइनेंस का ही है और बजाज फिनसर्व का ही है, और ये दोनों ही स्टॉक अच्छे खासे गिरे हुए हैं। पर देखिए कहीं ना कहीं हमें ज़्यादा कुछ इंपैक्ट देखने को नहीं मिल रहा है इस etf में, और बल्कि ये etf 52 week high पे ही है। तो यही एक बेनिफिट होता है etf के थ्रू निवेश करने का। स्टॉक इतना टूटा हुआ है फिर भी etf life high पे है, तो आप समझ पा रहे होंगे क्या कुछ हमें फ़ायदा देखने को मिलता है etf के थ्रू निवेश करने का। तो ये सारा कुछ इस etf के बारे में डिटेल्स में निकल के आ रहा है। तो etf कहीं ना कहीं बहुत ही शानदार etf है, क्योंकि देखिए बैंक निफ्टी को बहुत ही शानदार तरीके से बीट किया है। जहां बैंक निफ्टी ने बीते एक साल में सिर्फ 15-15.5% के रिटर्न निकाले हैं, वहीं फाइनेंशियल सर्विसेज ने अच्छा परफॉर्म किया है। देखिए बैंकिंग सेक्टर के गिरावट का कहीं ना कहीं एक बड़ा रीज़न जो है, तो आप सभी को पता है कि जो प्राइवेट बैंकिंग stocks हैं वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। खास करके HDFC bank में काफ़ी गिरावट आई है, जिसकी वजह से जो bank bees है यानी बैंकिंग सेक्टर है वो उतना अच्छा रिटर्न बना के नहीं दिया है बीते एक साल में। और कहीं ना कहीं फाइनेंशियल सर्विसेज फिर भी ठीक परफॉर्म करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है इसके सामने। तो ये सारा कुछ इस etf के बारे में निकल के आ रहा है। etf अच्छा है, आज की डेट में इसका सिर्फ प्राइस देखें तो सिर्फ 22.88 रुपये पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, और लॉन्ग टर्म के लिए etf अच्छा है। और बाकी अगर आप इसमें स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा इसमें ध्यान रखिएगा, ये etf life high पे है, तो अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म समझ के पोजीशन बनाएंगे तो ही अच्छा है, क्योंकि कोई भी etf अगर लाइफ हाई पे है तो अगर आप उसमें स्विंग ट्रेडिंग पर्पज़ के लिए पोजीशन ले रहे हैं तो उतना आपको रिस्क और रिवार्ड देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि आपको फिर कई सारे लॉट लेके चलने पड़ते हैं, तो फिर उतना कोई फ़ायदा रह नहीं जाता है। तो अगर इसमें आप लॉन्ग टर्म समझ के निवेश करेंगे तो ही आपके लिए बहुत ही अच्छा निकल के आता है। बाकी किसी प्रकार का निवेश से पहले एक बार अपने financial advisor की हेल्प जरूर लें और खुद से भी इस etf की रिसर्च और एनालिसिस जरूर करें। तो ये था इस etf के बारे में वीडियो। I hope ये वीडियो आपको समझ में पसंद दोनों आएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।